Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कक्षा आठवीं Sugambharti के दूसरे पाठ, ये दूसरी इकाई का दूसरा पाठ है परोपकार। इसके वीडियो में आपका स्वागत है। ये कथा श्री कृष्ण जी से ने लिखी है। पहले हम लेखक का परिचय देखेंगे और उसके बाद में इसे पढ़कर समझने की कोशिश करेंगे। परिचय। श्री कृष्ण जी ने अपनी कहानियों एवं लघु कथाओं के लिए प्रसिद्ध है। आपकी कहानियाँ एवं अन्य रचनाएँ विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में सतत छपती रहती है। आपकी रचनाओं में जीवन मूल्यों की प्रधानता पाई जाती है। गद्य संबंधी यहाँ दी गई लघु कथा में लेखक श्री कृष्ण जी का कहना है कि व्यक्ति को प्रेम एवं एवं आदर शारीरिक सुंदरता के कारण नहीं, बल्कि उसके सद्गुणों के कारण प्राप्त होती है। चलिए इस पाठ को पढ़ेंगे, इसे समझने की कोशिश करेंगे। ये दूसरा पाठ है परोपकार। बहुत पहले की बात है, एक गांव में फूलों की क्यारियां चारों तरफ सुगंध फैला रही थी। अब ये क्यारियां जो होती है, ये खेतों में मेंढों से घिरे स्थान पर जिन पे पौधे लगाए जाते हैं और बाजू से रास्ता होता है, उसे कहते हैं। तो एक गांव में फूलों की क्यारियां चारों तरफ सुगंध फैला रही थी। सुगंध यानी खुशबू। फूलों से मधु इकट्ठा करने के लिए मधुमक्खियां फूलों पर मंडरा रही थी। मधुमक्खियां शहद की मक्खियों को, हनी बीज को कहते हैं। एक मधुमक्खी गुलाब के फूल पर बैठी उसका रस चूस रही थी। गुलाब यानी रोज़, मधुमक्खी यानी हनी बी गुलाब से रस चूस रही थी। तभी एक बर्र उड़ती हुई वहां आ पहुंची। ये बर्र क्या है? ये ततैया नाम का एक उड़ने वाला कीड़ा है, इसे बर्ड कहते हैं। मंडराना यानी किसी के चारों ओर घूमना। वह मधु मधुमक्खी को देखकर जल भुन गई। कौन? बर्र। बर्र ने मधुमक्खी से कहा, हम दोनों में बहुत समानता है, हम दोनों के पंख हैं, हम दोनों उड़ सकती है, हम दोनों फूलों का रस चूसती है, हम दोनों डंक भी मारती है। फिर क्या कारण है कि मनुष्य तुमको पालते हैं और मुझे दूर भगाते हैं? वैसे मैं तुमसे अधिक सुंदर भी हूँ। मुझे बताओ कि मनुष्य मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं? अब देखिए, ये जो कन्वर्जेशन है, बातचीत है, ये बर और मधुमक्खी के बीच में हो रही है। अब यहाँ पर परोपकार की भावना को यहाँ पर लेखक ने पेश किया है। परोपकार का मतलब होता है दूसरों के हित का ध्यान रखना या दूसरों पर उपकार करना। डंक या मधुमक्खी, बर आदि का जहरीला कांटा दंश होता है जिसे डंक कहते हैं। अब यहाँ पर बर ने पूछा कि मधुमक्खी तुम्हारे, तुम्हें लोग क्यों चाहते हैं, मनुष्य क्यों चाहते हैं, जबकि मैं तुमसे ज़्यादा सुंदर हूँ। अब मधुमक्खी का उत्तर देखिए। मधुमक्खी ने उत्तर दिया, यह सच है बहन, तुम रंग बिरंगी हो, उड़ती भी हो तो फिर तो उड़ती भी हो, परंतु फिर भी तुम्हारा आदर नहीं होता। आदर यानी इज्जत नहीं होती। इसका कारण यह है कि कोई भी प्राणी सुंदरता के कारण नहीं, अपने अच्छे गुणों के कारण आदर पाता है। यानी कोई भी प्राणी, चाहे वो मनुष्य हो या प्राणी हो, वो किस वजह से इज्जत आदर पाता है? उसके अच्छे गुणों से। मनुष्य उन प्राणियों का ही आदर करते हैं जो परोपकारी होते हैं। परोपकारी यानी दूसरों पर उपकार करने वाले, दूसरों के हितों का ध्यान रखने वाले, दूसरों को दुख नहीं पहुंचाते हैं। तुम सुंदर हो परंतु मनुष्य को केवल कष्ट देती हो। अब यहाँ पर बर को उत्तर दिया मधुमक्खी ने कि तुम सिर्फ कष्ट देती हो, मनुष्य का ध्यान नहीं रखती। <clears throat> तुम उन्हें डंक मारती हो, तुम्हारे डंक मारने से सूजन आ जाती है, बहुत दर्द होता है, मैं उन्हें मीठा शहद देती हूँ। यानी बर क्या करती है, डंक मारती है जिससे सूजन आती है और दर्द होता है, जबकि शहद की मक्खी, हनी बी, मधुमक्खी शहद देती है, मैं उनके काम आती हूँ, यानी शहद की मक्खी काम आती है। यही कारण है कि मुझे पालते हैं और तुम्हें दूर भगाते हैं। यानी एक कारण यहाँ पर बयान किया गया है कि बर को क्यों पालते हैं और क्यों भगाते हैं और शहद की मक्खी को क्यों पालते हैं।